इस फिल्म की शुरुआत में हम विंसेंट और सोफी नाम के एक हस्बैंड वाइफ को देखते हैं। वो दोनों एक बुचर शॉप चलाते हैं, लेकिन काफ़ी टाइम से उनका ये बिजनेस घाटे में चल रहा है। वो दोनों इससे काफ़ी परेशान होते हैं। एक दिन जब वो अपने बूचर शॉप पर होते हैं, तभी वहाँ शाकाहारी ग्रुप के कुछ लोग आकर उन पर हमला कर देते हैं। वो लोग निर्दोष जानवरों को मारने का विरोध कर रहे थे। विंसेंट उनमें से एक लड़के को पकड़ लेता है और उसे मारने लगता है, लेकिन वो अपने साथियों की मदद से बचकर वहां से भाग जाता है। इसके बाद वो दोनों अपने फैमिली फ्रेंड मार्क और स्टेफनी के पास जाते हैं। वो दोनों भी बुचर शॉप चलाते थे, लेकिन विंसेंट और सोफी के उल्टा उनका बिजनेस काफ़ी प्रॉफिट में चल रहा था। वो दोनों विंसेंट और सोफी को नीचा दिखाने के लिए बड़ी बड़ी बातें भी करते हैं। इससे विंसेंट और सोफी को बहुत बुरा लगता है। इसके बाद वो दोनों वहां से अपने घर की ओर निकल जाते हैं। वो दोनों अपनी फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से काफ़ी परेशान होते हैं। वो मार्क और स्टेफनी की सक्सेस देखकर जल रहे होते हैं। तभी वो लोग देखते हैं कि शाकाहारी ग्रुप का वो लड़का जिसे विंसेंट ने पकड़ा था, वो उसी सड़क से जा रहा था। विंसेंट को उस पर बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि पहले ही उनका बूचर शॉप घाटे में चल रहा था, ऊपर से ये लोग उन्हें और परेशान कर रहे थे। इसलिए विंसेंट उसे सबक सिखाने के लिए उसे घायल करने के इरादे से उस पर अपनी गाड़ी चढ़ा देता है, लेकिन वो लड़का कार के नीचे आकर मर जाता है। अब ये सब देखकर विंसेंट बहुत घबरा जाता है। उसे डर लग रहा था कि कहीं पुलिस उसे ना पकड़ ले। हालांकि वो पुलिस के पास जाकर इसे एक एक्सीडेंट बताने को कहता है, लेकिन सोफी उसे रोक लेती है। वो कहती है कि पुलिस उनकी बातों पर यकीन नहीं करेगी। तब सोफी उसे कहती है, हमें इस बॉडी को कहीं पर ठिकाने लगाना होगा। इसलिए वो उस लड़के की बॉडी को लेकर घर चले जाते हैं। वहां पर विंसेंट उस लड़के की बॉडी को छोटे छोटे टुकड़ों में काटने लगता है। तभी एक टुकड़ा विंसेंट के डॉग के पास गिर जाता है। वो डॉग भी उस मीट के टुकड़े को खा लेता है। ये देखकर विंसेंट चौंक जाता है और अब उसके दिमाग में एक खतरनाक आइडिया आता है। अब अगली सुबह हम देखते हैं कि विंसेंट शॉप पर आता है। वो वहां पर उस लड़के की कटी हुई बॉडी के पार्ट्स को ढूंढता है, लेकिन उसे वो कहीं पर नहीं मिलते हैं। फिर वो सोफी से इसके बारे में पूछता है। तब सोफी बताती है कि उसने उस मांस को बेच दिया है। हालांकि सोफी भी नहीं जानती थी कि वो इंसान का मांस था। और तभी हम देखते हैं कि जिस कस्टमर को सोफी ने वो मीट बेचा था, वो फिर से वहां आकर उस मीट की तारीफ करती है। वो कहती है कि वो मीट बहुत ही डिलीशियस था, इस कारण वो फिर से वही मांस खरीदने आई थी। सोफी भी उसे वो मांस और दे देती है। फिर उस लेडी के जाने के बाद विंसेंट सोफी को बताता है कि वो मीट उसी लड़के का था जिसे उन्होंने कल मार दिया था। ये सुनकर सोफी को बहुत गुस्सा आता है। इससे पहले कि वो कुछ रिएक्ट कर पाती, वहां पर और भी कस्टमर आ जाते हैं जो उसी मीट को खरीदना चाहते थे। दरअसल उस पहले वाली लेडी ने ही उस मीट के बारे में सभी को बताया था। अब वहां पर बहुत भीड़ लग जाती है। विंसेंट और सोफी उन्हें वो इंसानी मीट दे देते हैं। अब काफ़ी लोग उनकी शॉप पर आ रहे थे, लेकिन तभी वहां पर एक पुलिस वाला आ जाता है, जिसे देखकर विंसेंट डर जाता है। लेकिन वो पुलिस वाला तो उसी मीट को खरीदने वहां आया था। वो भी जान नहीं पाता कि वो इंसानी मीट खरीद रहा है। अब विंसेंट और सोफी ने काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा लिए थे, क्योंकि एक दिन में ही उन्होंने इतने सारे कस्टमर हैंडल किए थे जितने उन्होंने एक हफ्ते में भी नहीं किए थे। अब उस रात विंसेंट भी ये जानना चाहता था कि आखिर इस मीट में ऐसा क्या है जो लोग इसे इतने चाव से खा रहे हैं। इसलिए वो भी उस मीट को टेस्ट करता है। वो उस मीट को खाकर चौंक जाता है, क्योंकि वो मीट उसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तब सोफी उससे कहती है, हमारे बिजनेस को बढ़ाने के लिए विंसेंट को और भी शाकाहारी लोगों को मारना होगा, जिससे वो उन लोगों का मीट उनकी शॉप पर बेच सकें और बहुत सारे पैसे कमा सकें। लेकिन विंसेंट ऐसा नहीं करना चाहता था। पर ना चाहते हुए भी विंसेंट शाकाहारी लोगों को मारने के लिए हाँ कर देता है। अब अगले दिन विंसेंट और सोफी की बेटी क्लोई अपने बॉयफ्रेंड लूकस के साथ उनके पास आती है। सोफी उन्हें कुछ नॉनवेज खाना सर्व करती है, लेकिन लूकस एक शाकाहारी लड़का था जिसे नॉनवेज बिल्कुल भी पसंद नहीं था। अब क्लोई भी लूकस के लिए शाकाहारी बन चुकी थी। इसके बाद अगले दिन विंसेंट और सोफी अपने शॉप को प्रॉफिट में लाने के लिए अपना अगला शिकार ढूंढने एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। वहां उन्हें एक बहुत मोटा शाकाहारी आदमी मिलता है जिसे विंसेंट मारने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे चाहते हुए भी नहीं मार पाता और वो दोनों वहां से भाग जाते हैं। अब कार में सोफी विंसेंट को फिर से कहती है कि अगर उन्हें उनके शॉप को लॉस से बचाना है तो उन्हें इंसानों को मारकर उनका मीट बेचना ही होगा। इसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों शहर में एक वीगन अवेयरनेस प्रोग्राम करते हैं, जहां पर वो लोगों को मीट ना खाने की सलाह देते हैं। उन्हें लगता है कि इस दौरान उनके पास बहुत सारे शाकाहारी लोग आएंगे, जिनमें से कुछ लोगों को वो अपना शिकार बना सकते हैं। तब जोशुआ नाम का एक आदमी वहां पर आता है और वो उन दोनों के काम की तारीफ करता है। फिर वो उन दोनों को कल उससे मिलने को कहता है। अब अगले दिन विंसेंट और सोफी भी उससे मिलने के लिए जाते हैं। विंसेंट उसे मारने के लिए अपनी पूरी तैयारी के साथ आया था। अब वो दोनों उस आदमी के पास पहुंचते हैं जहां विंसेंट अपने साथ एक धारदार हथियार लाया होता है, लेकिन वो देखते हैं कि उस आदमी के साथ उसके साथी भी हैं। दरअसल वो लोग एक शाकाहारी गैंग का हिस्सा थे। वो बुचर शॉप को बंद कराने के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे। उनका प्लान था कि वो शहर के बूचर शॉप्स को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देंगे। फिर वो विंसेंट और सोफी को लेकर एक बुचर शॉप पर पहुंचते हैं, जहां विंसेंट और सोफी को पता चलता है कि वो बूचर शॉप तो मार्क और स्टेफनी का ही है। तब विंसेंट और सोफी सोचते हैं कि मार्क और स्टेफनी उन्हें आए दिन चिढ़ाते हैं, इसलिए वो सभी मिलकर उस शॉप को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देते हैं। फिर उसी शाम को विंसेंट और सोफी एक वेजिटेरियन होटल में जाते हैं, जहां पर सोफी फिर से विंसेंट को शाकाहारी लोगों को मारकर उनके शॉप को फिर से प्रॉफिट में चलाने के लिए कहती है। लेकिन विंसेंट उसकी बात नहीं मानता, क्योंकि उसे लगता है कि अगर वो ऐसे ही मर्डर करते रहे तो एक दिन उन्हें जेल हो जाएगी। उन दोनों के बीच में इस बात को लेकर बहस हो जाती है। तब विंसेंट वहां से अकेले ही घर की ओर चला जाता है, लेकिन सोफी उसी होटल में बैठी रहती है। वहां पर एक वेटर आता है जो सोफी के साथ फ्लर्ट करने लगता है। बातों ही बातों में सोफी को पता चलता है कि वो वेटर भी शाकाहारी है। सोफी को लगता है कि उन्हें अपना अगला शिकार उस वेटर को ही बनाना चाहिए, इसलिए अब वो भी उस वेटर को फंसाने की कोशिश करने लगती है। इसके बाद वो वेटर सोफी को उसके घर तक छोड़ने आता है, जहां पर वो सोफी को किस करता है। फिर सोफी काफ़ी चालाकी से उसे अपने जाल में फंसाकर घर के अंदर ले आती है। घर में सोफी विंसेंट के पास जाकर कहती है उसने एक विगन लड़के को अपने जाल में फंसा लिया है। फिर वो विंसेंट को उसे मारने के लिए कहती है, लेकिन विंसेंट उसे मना कर देता है। तब सोफी गुस्से में कहती है, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती क्योंकि तुम मुझसे प्यार नहीं करते।
तब विंसेंट ये सुनकर उस कमरे से बाहर निकल जाता है जहां पर वो उस वेटर को पूरी तरह से न्यूड देखता है। तब विंसेंट को उस पर बहुत गुस्सा आता है, इसलिए वो उसे बहुत बेरहमी से मार देता है। फिर विंसेंट और सोफी मिलकर उस वेटर की बॉडी को काटने लगते हैं। अब ये उनका रोज का काम हो चुका था। वो हर दिन किसी ना किसी इंसान को मार देते थे और उसे काटकर उसका मांस लोगों को बेच दिया करते थे। उन्हें लोगों को मारने में काफ़ी मजा भी आने लगा था। अब उनका बिजनेस भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में चलने लगा था। अब उनके बूचर शॉप के बाहर ह्यूमन मीट को खरीदने के लिए लोगों की बहुत ज़्यादा भीड़ भी लगने लगी थी। अब विंसेंट और सोफी बहुत खुश होते हैं। फिर एक दिन हम देखते हैं कि विंसेंट और सोफी एक टीन एज लड़के विनी को अपना शिकार बनाने वाले थे, लेकिन वो उनके इरादों को समझ जाता है और वहां से भागने लगता है। लेकिन कुछ ही दूर भागने पर वो लड़का हार्ट अटैक से मर जाता है। अगले दिन विंसेंट और सोफी मार्क और स्टेफनी के घर पर लंच के लिए जाते हैं। वहां पर विंसेंट उन दोनों को अपनी शॉप का मीट टेस्ट कराता है। मार्क और स्टेफनी को भी वो मीट बहुत अच्छा लगता है। उन्होंने ऐसा मीट पहले कभी नहीं खाया होता है। मार्क विंसेंट से पूछता भी है कि आखिर वो ऐसा मीट लाता कहाँ से है, पर विंसेंट उसे कुछ नहीं बताता है। अब विंसेंट और सोफी का बिजनेस मार्क और स्टेफनी के बिजनेस से कहीं ज़्यादा प्रॉफिट में चल रहा था, इसलिए अब वो दोनों मार्क और स्टेफनी को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। तब मार्क और विंसेंट में बहस हो जाती है। वो बहस इतनी बढ़ जाती है कि उन दोनों के बीच काफ़ी फाइट होने लगती है। उसी फाइट के दौरान विंसेंट मार्क का एक कान काट लेता है, पर वो यही नहीं रुकता है। वो मार्क के कान को उन सभी के सामने चबा चबा कर खाने भी लगता है। उसे ऐसा करते देखकर मार्क और स्टेफनी भी चौंक जाते हैं। तब उन्हें दिखाने के लिए विंसेंट मार्क के कान के टुकड़े को थूक देता है। इसके बाद विंसेंट और सोफी अपने अगले शिकार के लिए एक वीगन फेस्टिवल में जाते हैं, जहां पर केवल शाकाहारी लोग ही आए हुए थे। वहां पर उन्हें लूकस और क्लोई भी मिलते हैं। लूकस विंसेंट और सोफी को वहां पर देखकर चौंक जाता है। वो उनसे कहता है कि वो दोनों तो खुद बूचर शॉप चलाते हैं, तो वो लोग इस वीगन फेस्टिवल में क्या कर रहे हैं। वो विंसेंट और सोफी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वहां पर हम एक आदमी को भी देखते हैं जो उन सब की बातें सुन रहा होता है। वो आदमी उसी शाकाहारी गैंग का मेंबर होता है जिनके साथ मिलकर विंसेंट और सोफी ने मार्क के शॉप को डिस्ट्रॉय किया था। फिर विंसेंट और सोफी बिना किसी शिकार के वहां से चले जाते हैं, लेकिन उन्हें फेस्टिवल के बाहर एक लड़की नजर आती है। वो उसका पीछा करते हैं और उसे मार देते हैं। रात में विंसेंट उस लड़की की बॉडी को काट रहा होता है, लेकिन तभी वहां पुलिस वाला आ जाता है। वो विंसेंट को बताता है कि शहर में बहुत सारे लोग हर दिन गायब हो रहे हैं, इस कारण उसे रात में भी काम करना पड़ रहा है। तभी हम देखते हैं कि विंसेंट का डॉग उस लड़की का कटा हुआ हाथ लेकर उस तरफ बढ़ रहा होता है, लेकिन विंसेंट अपनी चालाकी से उस पुलिस वाले से इस बार बच जाता है। लेकिन अब उसे लगता है कि वो ज़्यादा दिन तक इस तरह अपने बिजनेस को नहीं चला पाएंगे। तब वो सोफी से कहता है कि अब हम किसी भी इंसान को नहीं मारेंगे, ना ही अपने शॉप पर इंसानों का मीट बेचेंगे। लेकिन सोफी फिर भी ये काम जारी रखना चाहती थी, क्योंकि अब उसका लालच काफ़ी बढ़ चुका था। फिर उसी रात लूकस विंसेंट के घर आता है। वो वीगन फेस्टिवल में अपने खराब बिहेवियर के लिए उनसे माफ़ी मांगने आया था। तब विंसेंट उसे माफ़ कर देता है, लेकिन सोफी उसे अपना अगला शिकार बनाना चाहती थी। इस कारण विंसेंट लूकस को वहां से जाने को कहता है। इसके बाद दूसरे दिन जब विंसेंट और सोफी शॉप पर होते हैं, तब वहां पर एक लेडी उसी इंसानी मीट को खरीदने आती है, लेकिन विंसेंट कहता है कि अब वो मीट उन्हें नहीं मिल सकता।
क्योंकि अब उनके पास वो मीट नहीं है और ना ही उनके पास आगे वो मीट मिलेगा। इस बात से वो लेडी बहुत दुखी हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। इससे सोफी विंसेंट से काफ़ी नाराज हो जाती है। उसे लगता है कि विंसेंट के कारण उनका बिजनेस फिर से लॉस में चला जाएगा। तब विंसेंट और सोफी के बीच बहस हो जाती है और विंसेंट वहां से चला जाता है। अब सोफी शॉप पर अकेली होती है। तभी विंसेंट की शॉप पर शाकाहारी गैंग के लोग आ जाते हैं। उन लोगों को अब पता लग गया था कि विंसेंट और सोफी भी बुचर हैं। वो लोग सोफी को किडनैप करके वहां से चले जाते हैं। फिर शाम को जब विंसेंट वापस आता है तब वो देखता है कि वहां पर उन्हीं शाकाहारी गैंग के लोगों की गाड़ी खड़ी हुई है। वो समझ जाता है कि शाकाहारी गैंग को उनकी सच्चाई पता लग गई है और उन्होंने सोफी को किडनैप कर लिया है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो लोग सोफी को मारने वाले होते हैं, लेकिन तभी वहां पर विंसेंट आ जाता है और उन लोगों पर अटैक कर देता है। वो हमला करके एक ही बार में एक लड़की को मार देता है, लेकिन शाकाहारी गैंग का लीडर जोशुआ विंसेंट को भी घायल कर देता है। तब सोफी भी अपने आप को छुड़ा लेती है और जोशुआ को मार देती है। इस तरह से विंसेंट और सोफी एक दूसरे की जान बचा लेते हैं। लेकिन आखिरी में हम देखते हैं कि विंसेंट और सोफी की सच्चाई सब लोगों के सामने आ चुकी है। इतने सारे लोगों को मारने के जुर्म में विंसेंट और सोफी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। उन्हें उम्र कैद की सजा मिलती है। मार्क और स्टेफनी ने ही पुलिस को विंसेंट और सोफी के बारे में बताया होता है, क्योंकि जब विंसेंट ने मार्क का कान काटा था तभी मार्क और स्टेफनी समझ गए थे कि वो इंसानों का मांस खाता है और वही मांस बेच भी रहा है। और इसी अंत के साथ ये फिल्म खत्म हो जाती है।